नमस्कार, मैं Chandrabhan Prajapati, lecturer mechanical engineering, government polytechnic Bargarh Chitrakoot, एक बार पुनः आप सभी का अपने YouTube channel polytechnic Libre learning में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से और साथ में प्रैक्टिस सेट जो कि है CBT यानी कि Computer Based Test के लिए बताने जा रहा हूँ। तो CBT जो टेस्ट है, आजकल जितनी भी बड़ी बड़ी एजेंसियाँ हैं जो परीक्षाएँ कराती हैं, जैसे आप चाहे एसएससी की बात कर लीजिए, चाहे यूपीएससी की बात कर लीजिए, चाहे यूपीपीएससी की बात कर लीजिए, चाहे और भी बहुत सारी ऐसी एजेंसीज हैं जो ज़्यादातर अब CBT यानी Computer Based Test कराने लगे हैं। तो अब पॉलीटेक्निक के लिए भी अब इसका चूँकि बहुत कुछ दिनों से ये बात सामने आ रही है, समाचार प्राप्त हो रहे हैं कि जो पॉलीटेक्निक के जो परीक्षाएँ हैं इस बार कोरोना की वजह से वो भी आपके ऑनलाइन ही संपादित की जानी है CBT यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्टिंग के माध्यम से। तो उसमें आपको हो सकता है ऑनलाइन लिंक दी जाए, तो Computer Based Test कैसे होता है, दिखता कैसे है, उसको हमको कैसे क्वेश्चंस दिखते हैं, फिर कैसे हमको सेलेक्ट करके आगे बढ़ना होता है, ये सारा मैं आज आपको इस वीडियो में डेमो के माध्यम से करके बताऊँगा। इसके साथ में मैं आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो उस लिंक पर आप क्लिक करके आप स्वयं भी उसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इस पूरी जो प्रोसेस है CBT की यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्टिंग की, उससे आप यूज्ड टू हो सकते हैं। अभी से आप यूज्ड टू हो जाएंगे तो आपको फिर जब अचानक से पेपर आपके सामने आएगा या एग्ज़ाम के दिन, तो आपको हिचक नहीं होगी बिल्कुल भी। आप बिल्कुल यूज टू रहेंगे, अभ्यस्त रहेंगे कि हाँ, हमने CBT यानी Computer Based Test किया है और हमको पता है कि इसको कैसे संपादित करना है। तो बच्चों, इस वीडियो को अच्छे से आप ध्यानपूर्वक देखिएगा और लिंक मैंने जो दिया है उस पर वीडियो देखने के बाद उस पर आपको क्लिक करके उस पर आपको डेमो टेस्ट भी आपको करना है। तो ये एक ए, उत्तराखंड की एक वेबसाइट है जिसका नाम है Uttarakhand subordinate service selection commission. उसने ये डेमो फाइल अपने यहाँ दे रखी है। तो वो लिंक जो मैंने दिया है, जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से वेबसाइट आपके सामने खुल जाएगी। तो आप यहाँ देखिए लिखा हुआ है प्रैक्टिस सेट, यहाँ पर ये देखिए ये प्रैक्टिस सेट आपका ये लिखा हुआ है प्रैक्टिस टेस्ट। तो इसमें दो दिया है, click here for technical practice set test और नीचे लिखा है click here for non technical practice test. तो हम दो में से कोई एक कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम ऊपर वाला यानी कि click here for technical practice set के लिए इस पर क्लिक करते हैं और देखते हैं क्या आता है। तो इस पर हमने आगे बढ़े तो इस तरह से खुल गया। अब आ देना है ये जो आपका इंस्ट्रक्शंस हैं, सबसे पहले जब आप उस पर क्लिक करेंगे, कोई भी परीक्षा के लिए जाएंगे तो आपको निर्देश दिए होते हैं।
ऑफलाइन परीक्षा भी जब आप देते हैं तो कॉपी में बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस अभ्यर्थियों के लिए, छात्रों के लिए लिखे होते हैं, तो वो पढ़ना ज़रूरी रहता है, तो उनको ज़रूर पढ़ना चाहिए। तो अभी आप देख रहे हैं कि इंस्ट्रक्शंस फॉर प्रैक्टिस सेट ये इंग्लिश में लिखे हुए हैं, तो जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं या जो सीबीएसई बोर्ड से संबंध रखते हैं वो इंग्लिश में इसको पढ़ सकते हैं। देखिए नीचे तक आप सारा इसमें दिया हुआ है, तो इसको पढ़ लेना है। जो हिंदी वाले बच्चे हैं, जो कि ज़्यादातर बच्चे हैं, तो यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे कॉर्नर में, ये देखिए ये जो कॉर्नर है ऊपर साइड में दाहिने तरफ ये बना हुआ है, जैसे इंग्लिश अभी लिखा दिख रहा है, तो जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो इंग्लिश ऑलरेडी सेलेक्टेड है, ये हिंदी दूसरे नंबर पर, तो हम हिंदी पे सेलेक्ट कर देंगे। तो देखिए अभ्यास परीक्षण के लिए निर्देश, तो ये चूँकि अभ्यास परीक्षण या डेमो टेस्ट है तो इसमें अभ्यास परीक्षण के लिए निर्देश लिखा है। जब फाइनल एग्जाम आप दे रहे होंगे तो एग्जाम के लिए निर्देश लिखे होंगे, तो उसमें सारी चीज़ लिखी होगी। जैसे लिखा है कि यह एक कृत्रिम परीक्षण यानी मॉक टेस्ट है जो इतना किया जाना चाहिए, पाठ्य सामग्री समय केवल निर्धारित की गई है आपको समझने के उद्देश्य से, और प्रश्न पत्र अंग्रेजी हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध होगा। तो आप हिंदी अंग्रेजी जनरली जो भी प्रश्न पत्र होता है जो बड़ी बड़ी एजेंसियां कराती हैं तो वो दोनों में जनरली दिया जाता है। तो कई बार सिलेक्शन ऐसा भी होता है, आप हिंदी में हो सकता है दिया हो, आप इंग्लिश में कर सकें या इंग्लिश में हिंदी में करना चाहें तो दो और दोनों ऑप्शन होते हैं, तो दोनों में आप कर सकते हैं, जो भी आपके लिए सहूलियत हो। तो ये जो आपको प्रश्न पत्र आज डेमो टेस्ट जो कराया जा रहा है, तो कुल 20 प्रश्न आपको इसमें दिए जा रहे हैं और उसके लिए आपको 30 मिनट का समय निर्धारित किया गया है। तो इसमें इंस्ट्रक्शंस में इसी तरीके की चीज़ें उसमें लिखी जाएंगी, कंप्यूटर स्क्रीन पर प्रदर्शित होंगे प्रश्न, उसमें चार विकल्प होंगे, प्रश्न पत्र अंग्रेजी भाषा में उपलब्ध होगा कि हिंदी में, ये सारा चीज़ इस तरह से आपको पूरा है, तो इसको पूरा आपको अच्छे से पढ़ लेना है। इंस्ट्रक्शंस पढ़ने के लिए आपको समय अलग से दिया जाता है, तो पूरा अच्छे से अवलोकन करिए। उसके नीचे सबसे नीचे जो शुभकामनाएं आप देख रहे हैं, उसके नीचे हमेशा डिस्क्लेमर यानी कि एक्सेप्ट एक्सेप्ट करने का पूरा एक दिया रहता है कि हाँ मैंने निर्देशों को पढ़ा और समझा है, मैं सहमत हूँ कि मैं अपने साथ मोबाइल फ़ोन आदि जैसी कोई भी प्रतिबंधित वस्तु परीक्षा हॉल में नहीं ले जा रहा हूँ। मैं मानता हूँ कि निर्देशों का पालन नहीं करने की स्थिति में मुझे परीक्षा देने से अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। तो ये ऐसा लिखा मिलेगा जब आप परीक्षा देने जाएंगे। तो ये जो बॉक्स दिख रहा है आपको स्क्वायर, इसको आपको टिक करना रहेगा और सबमिट बटन पर क्लिक करना रहेगा। ये सबमिट बटन आप देख पा रहे हैं, तब आप फिर आगे बढ़ पाएंगे। तो ये एक्चुअल परीक्षा जब आपकी होगी कंप्यूटर बेस्ड, चाहे आप मोबाइल पे दें या लैपटॉप पर या कोई जो सेंटर होते हैं कंप्यूटर सेंटर वहाँ पर देने जाएं, तो यहाँ पर आपको ये ज़रूर मिलेगा। तो सबसे पहले आप इसको टिक कर दीजिए, बॉक्स को देखिए टिक हो गया। अब यहाँ सबमिट बटन पर आप क्लिक कर दीजिए। ये क्लिक किया तो आ गया। अब ये कह रहे हैं पेपर का नाम लिखा रहेगा, section one, number of questions कितने हैं, इसमें लिखा है ट्वेंटी, मिनट्स कितने हैं यानी समय तीस मिनट, तो इस तरह से होगा। अब ये नीचे लिखा है स्टार्ट द टेस्ट, ये देखिए ये है स्टार्ट द टेस्ट, तो हम इस पर स्टार्ट कर देते हैं। स्टार्ट द टेस्ट पे क्लिक किया, तो ये खुल गया। अब देखिए ये पूरा आ गया। अब आप यहाँ देखिए एक चीज़ मैं आपको पहले दिखा देता हूँ, टाइम लेफ्ट। ये देखिए एक क्लॉक चलती रहेगी हमेशा आपके कंप्यूटर में, जो टाइम आपको बताएगी कि आपको 30 मिनट का समय था, आपको पहले ही बता दिया गया था। अब ये क्लॉक शुरू हो गई और टाइम आपका बीतता जा रहा है। अभी उनतीस मिनट तैंतालीस सेकेंड बचे, अब बयालीस इकतालीस ये घड़ी लगातार चल रही है, तो ये आपको दिखाई देगी। इसके अलावा जो candidate registered photograph will appear here, यहाँ पर आपकी जो फ़ोटो आपने भरी होगी फॉर्म में वो दिखाई देगी। और ये कैंडिडेट की एग्ज़ाम डे के दिन जो होगा वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो ये आपको जब एक्चुअल एग्ज़ाम होगा उसमें सारा चीज़ मिलेगा। इसके अलावा आप यहाँ देखिए ये दो समरी दिया हुआ है जो क्वेश्चन करने की, वो आपको यहाँ दिखाई देगा। जो ग्रीन से दिखाई देंगे तो इस, इस टोटल क्वेश्चन देखिए दिख रहा है कितना है, यहाँ पर देखिए ये टोटल क्वेश्चन बीस, आंसर्ड ग्रीन से हरा रंग आपको दिख रहा है, इसमें अपने जो क्वेश्चन का आप आंसर दे देंगे वो संख्या यहाँ दिखेगी। जैसे आप 20 में से 10 प्रश्न का उत्तर दे देंगे तो 10 यहाँ पे ग्रीन के सामने आ जाएगा कि 10 प्रश्न का उत्तर दे लिए। जो आपका ये ब्लू से दिख रहा है ये दूसरे नंबर वाला, ये ब्लू से, तो ये आंसर्ड बुक मार्क, आंसर मतलब आपने आंसर तो दे दिया लेकिन आप रिव्यू करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि थोड़ा डाउट है कि एक बार मैं बाद में देखूंगा, तो उसको बुक मार्क आप कर लेते हैं, तो उसमें ये याद रहेगा कि ये बुक मार्क आपने कर रखा है, इसको आपको देखना है। इसी तरह से रेड इस तरह का जो बना है उसका मतलब नॉट आंसर्ड बुक मार्क, ऐसे क्वेश्चन भी हैं जिनका आपने आंसर नहीं दिया है लेकिन बुक मार्क कर दिया, इसका मतलब आप उसको देखना चाहते हैं, बाद में आप देखेंगे। और ये जो ब्लैंक से आपको दिख रहा है रेक्टेंगल खाली दिखा है तो आपको नॉट आंसर. तो आप भी देखिए टोटल क्वेश्चन बीस थे, हमने ना तो कोई चीज़ आंसर किया है, ना आंसर्ड बुक मार्क किया है, ना नॉट आंसर्ड बुक मार्क किया है, तो नॉट आंसर्ड में बीस आपके दिख रहे हैं, सीधा हिसाब है। तो ये देखिए सेक्शन, ये जो नीचे आप देखिए तो 20 क्वेश्चन थे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 से पूरे 20 तक दिख रहा है। तो इसमें अगर आप किसी भी क्वेश्चन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो डायरेक्ट आप उस क्वेश्चन में भी पहुंच जाएंगे। जैसे सपोज़ करिए मुझे 20 क्वेश्चन 20 में देखना है, सीधा एक से नहीं चलना है, तो 20 पे आप क्लिक करेंगे तो सीधे 20 पे पहुँच जाएंगे। लेकिन ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, सीधे सीरियल से चलते हैं, देखते हैं सेक्शन वन में क्वेश्चन नंबर वन देखिए आप देख पा रहे हैं, ये देखिए सेक्शन वन ये आया और क्वेश्चन नंबर वन लिखा है। तो शुरू करते हैं, देखते हैं क्या है ये, क्या है क्वेश्चन। तो जैसे कह रहा है सुसवा किसकी सहायक नदी है, अंग्रेजी में भी लिखा हुआ है Suswa as a tributary of which among the following rivers, ये लिखा है अंग्रेजी में भी हिंदी में दोनों में दिया हुआ है। तो आप देखिए घाघरा, सौंग, गंगा, रामगंगा। अब ये प्रश्न में क्या है, उत्तर क्या है, हमको उससे मतलब नहीं है, हम सिर्फ टेस्ट की प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो जो भी आपका सही उत्तर है आप भर दीजिए। जैसे मान लीजिए मैं पहला ऑप्शन चूज़ कर लिया तो एक नंबर का हो गया। अब वो कह रहा है डन, जब आप ये क्वेश्चन कर दिया तो डन कर देंगे, तो डन कर दिया आपने। तो डन में तो अगर आपने डन कर दिया कोई भी तो इसका मतलब है कि आपने उस एग्ज़ाम को फिनिश कर दिया। तो कभी भी आपको क्या करना है, डन नहीं करना है। तो वो कह रहा है वार्निंग लिख कर आ गई, वो कह रहा है कि आपने 20 में से सिर्फ एक क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है और नॉट अटेम्प्टेड 19 है। तो आप क्या करिए, जाइए गो टू टेस्ट, वापस जाइए और ये इसको करिए, ठीक है। अब ये एक नंबर के बाद हमको नेक्स्ट जाना है, तो ये देखिए यहाँ पर ये नेक्स्ट लिखा हुआ है, ये देखिए ये।
ये नेक्स्ट है यहाँ पर, तो यहाँ क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पहुँच जाएंगे। ये क्वेश्चन नंबर दो आ गया, कह रहा है गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है, तो ये उत्तराखंड से रिलेटेड है, तो ये जो भी है आप सेलेक्ट कर लीजिए, हरिद्वार, टिहरी, देहरादून, ऊधम सिंह, जो भी एक आपको ठीक लगे वो आप कर लीजिए। अभी हम आंसर उस पर मत जाइए कि क्या सही है क्या गलत, अभी हम सिर्फ प्रैक्टिस कर रहे हैं। उसके बाद फिर वो कह रहा है तो नेक्स्ट चले जाइए। नेक्स्ट जब आप जाएंगे तो ये देखिए फिर तीसरा क्वेश्चन कह रहे हैं कि पहाड़ चोर उपन्यास का लेखक कौन है, जो भी आपको सही लगता है आप सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आप उसके बाद है नेक्स्ट चले जाइए। तो यहाँ देखिए बगल में आप देखिए जितने प्रश्न आप हल करते जा रहे हैं वो देखिए तीन तक आप पहुँच गए, चौथे पर तो देखिए आंसर भी यहाँ पर जो है तीन का आंसर दे दिया है तो तीन पर लिख के आ गया कि तीन आंसर आपने दे दिए हैं। अब देखिए बुक मार्क क्या होता है, जैसे आपने इसका आंसर दे दिया, मतलब भारत का प्रथम वन महाविद्यालय अठारह सौ अठहत्तर में स्थापित हुआ था, कहाँ पर ये पूछ रहा तो मान लीजिए हमने पंतनगर किया, लेकिन मुझे डाउट है कि पंतनगर था कि कुछ और था, तो मैंने बुक मार्क कर दिया, बुक मार्क दिस क्वेश्चन, मतलब याद रखना कि मैं एक बार इसको रिव्यू करूँगा लास्ट में कि मैंने सही था कि गलत या मुझे कुछ आंसर चेंज करना होगा। तो यहाँ पर अब आप देखिए आंसर में और बुक मार्क में एक आ गया, यानी आपने प्रश्न का आंसर तो दे दिया लेकिन उसको बुक मार्क भी करके रखा है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। इसी तरह से अब ये आंसर देने के बाद आप नेक्स्ट चले जाइए, तो नेक्स्ट गए, तो नेक्स्ट जाने के बाद फिर कह रहे उत्तराखंड के सर्वाधिक क्षेत्र वाला जिला कौन सा है, तो आप इसको एक क्लिक कर दिया जैसे एक। अब ये मान लीजिए आंसर आपको नहीं देना है, कोई और आंसर सेलेक्ट करना है तो इस पर क्लिक कर देंगे, वो अपने आप हट जाएगा। ये जो चौथे नंबर करना है तो ये कर दीजिए, तो ये आप कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट गए, अब नेक्स्ट में जाने के बाद मान लीजिए मैंने इसमें कोई आंसर नहीं मैं देना चाहता हूँ, सीधे मुझे बुक मार्क करना है, तो इस क्वेश्चन को बुक मार्क कर दिया। तो देखिए ये वाला जो बुक मार्क था वो यहाँ आ गया, नॉट आंसर्ड और बुक मार्क, यानी आपने आंसर नहीं दिया, अब सिर्फ उसको बुक मार्क करके रखा है, यानी आप लास्ट में उसको आंसर को देंगे या देखेंगे इस प्रश्न को कि क्या है, क्या मुझे करना है कि नहीं करना है। तो इसी तरह से आप चलते चले जाएंगे। नेक्स्ट जाइए, छठा सातवां आ गया, सातवें में आप दो, जो भी आपका है, जैसे राज्य पुलिस प्रशिक्षण अकादमी कहाँ स्थित है, जो भी आपको है सही आंसर वो कर दीजिए। नेक्स्ट आपका है आठवां पूछ रहा है सिडकुल का क्या तात्पर्य है, जो भी आप कर दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट जाइए, आप करना चाहें करिए, जो भी नहीं आ रहा अगर निगेटिव मार्किंग है तो उसको मत करिए, अगर गलत मत करिए, अगर निगेटिव मार्क नहीं है, मार्किंग नहीं उसमें है तो आप देख लीजिए, निर्देशों को ध्यानपूर्वक ज़रूर पढ़िए। ग्यारहवें क्वेश्चन में पहुंच गए, फिर उसके बाद बारहवें में पहुंच गए, फिर इसमें करते जाइए जो भी आपको सही लग रहे हैं। तेरहवें में पहुंच गए, उसके बाद चौदहवें में पहुंच गए, उसके बाद आप पाँचवें पंद्रहवें में पहुंच गए, जो भी है आप करते भी जाइए, जो जो क्वेश्चन आपको आंसर आ रहे हैं, जो नहीं आ रहे हैं सोलहवें में आप चले जाइए, उसके बाद सत्रहवें में चले जाइए, उसके बाद आप अठारहवें में चले जाइए, उसके बाद आप उन्नीसवें में चले जाइए, आंसर दे लीजिए जो भी आपको सही लग रहा है। तो ये देखिए आपने कर दिया।
ये ये हो गया। नेक्स्ट, अब ये 20 क्वेश्चन 20 क्वेश्चन थे। अब ये कटारमल मंदिर में मुख्य रूप से पूजा किसकी होती है, जो भी है आप उसको कर दीजिए। तो ये सारे हो गए। अब नेक्स्ट का ऑप्शन देखिए नहीं आ रहा है, तो आप आप इसको क्या करना है, डन कर देना है। तो ये आपने डन कर दिया। तो डन करने के लिए क्या आ रहा है, समरी लिख के आ रही है कि सेक्शन वन में नंबर ऑफ क्वेश्चन बीस थे। ये देखिए यहाँ पर ये आपका आ गया कि 20 थे, अटेम्प्टेड 12, आपने 20 में से 12 अटेम्प्ट किए, यानी 12 के आंसर दिए, नॉट अटेम्प्टेड 8, 8 आपने अटेम्प्ट नहीं किए। अब ये कह रहा है go back to UPSC practice click. अभी क्योंकि टाइम बचा है 16 मिनट 20 सेकेंड, तो अभी आप टाइम देखो, घड़ी यहाँ पे चल रही है बराबर, ये ज़रूर देखते रहिए कि आपको कितना समय बचा है, तो ये पूरा घड़ी आपको बताती रहेगी कितना फास्ट आपको चलना है। तो यदि आपको अभी और करना है तो गो टू टेस्ट यहाँ चले जाइए, क्लिक कर देंगे, फिर टेस्ट में पहुँच जाएंगे। जो प्रश्न आपके अनअटेम्प्टेड बचे हैं, यानी जो आपने सॉल्व नहीं किए हैं, उन पर क्लिक करके आप कर लेंगे। और फिनिश करना है, कंप्लीट करना है तो सीधे फिनिश पे क्लिक कर देंगे। तो मान लीजिए कुछ बचा है तो गो टू टेस्ट में फिर गए। अब देखिए इनमें से अब दिख रहा है जो ग्रीन से दिख रहे हैं वो इसका मतलब है कि आपने सॉल्व कर लिए हैं, आंसर दे लिया है। जो बचे हैं जैसे आठवां, नौवां, दसवां दिख रहा है कि नहीं आपने किया, तो आठवें पे क्लिक कर दो बॉक्स में, तो आठवां प्रश्न देखिए ये खुल के आ गया। अब इसको आप आंसर दे लीजिए जो आपको सही लग रहा है। उसके बाद नेक्स्ट चले जाइए, नौवां आप देखिए आ गया, नौवें पे कर लीजिए, या डायरेक्ट आपको चौदहवें पे करना है, चौदहवें पे क्लिक करेंगे, देखिए चौदहवां आ गया, जो भी आपको सही लग रहा है कर लीजिए। तो इस तरह से आप सारा कर लेंगे। तो जब पूरे आपके हो जाएँ तो सेलेक्ट करके फिर सीधे आपको क्या करना है, डन करके फिर क्या यहाँ पर आप फिनिश कर देंगे। तो आपने 20 में से अटेम्प्टेड 15 किए, नॉट अटेम्प्टेड 5। तो अगर माइनस मार्किंग हो तो सही जो आपको आंसर पता है उसी को अटेम्प्ट करिए, नेगेटिव मार्किंग से कोई फ़ायदा नहीं है। अगर नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आप चाहते हैं तो 20 के 20 प्रश्न है या 50 जितने भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं आप उतने कर लीजिए। तो इसमें लिखा है गो टू टेस्ट, आपको फिर करना है, क्योंकि टाइम बचा है 14 मिनट, तो बैक जाकर और सॉल्व करते रहिए, पूरा टाइम दीजिए। जो बुक मार्क आपने किए थे प्रश्न उन पर अच्छे से विचार करिए कि आपने सही आंसर दिया है, गलत दिया है, जो नहीं किए हैं सॉल्व उनको आप देखिए। और फिनिश करना है तो यहाँ फिनिश पे क्लिक कर दीजिए। तो ये देखिए warning to you have answered पंद्रह question out of twenty question, आपने भी बीस में से पंद्रह क्वेश्चन का आंसर दिया है। You have not answered five question out of twenty question, आपने बीस में से पाँच क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया है। You have answered and book mark one question out of twenty question, आपने एक क्वेश्चन को बुक मार्क किया है और आंसर भी उसको किया है। और you have not answered and book mark one question out of twenty question. तो ये सारा जो आपने किया है पूरा ये समरी दिखा रहा है और वार्निंग लिख के आ रहा है। तो अभी भी वो आपसे कह रहा है कि यदि आप जाना चाहो, टाइम बचा है बारह मिनट उन्नीस सेकंड, कह रहा है go to test, go to test मतलब टेस्ट में चले जाओ, फिर से यहाँ क्लिक कर देंगे तो फिर से टेस्ट आपका खुल जाएगा। और अगर आपको फिनिश करना है, ठान लिया है आपने, तो ये देखिए फिनिश का ऑप्शन यहाँ पर है, फिनिश कर देंगे तो आपका टेस्ट क्या है फिनिश। तो हम फिनिश कर देते हैं, ये फिनिश। ये फिर फाइनल वार्निंग फिर पूछ रहा है। कई बार होता है गलती से बटन प्रेस हो जाता है, कई बार कहते हैं अरे हम तो करना चाहते थे, गलती से बटन प्रेस हो गया तो हमारा सबमिट हो गया तो हम अब खाली बैठे हैं। तो देखिए तीसरी बार ये पूछ रहा है your last chance to go back to practice test, click go to test, क्योंकि टाइम ग्यारह मिनट से छियालीस सेकंड बचा है, कंटिन्यू घड़ी चल रही है। ये देखिए या आपका टाइम लेफ्ट इतना है तो आप जा सकते हैं। और नहीं आपको जाना है तो यहाँ पे देखिए ये फिनिश का ये बना है, इसको कर देंगे, फाइनल वार्निंग वार्निंग है, आप फिनिश कर देंगे तो सीधे टेस्ट से आप बाहर हो जाएंगे, फिर आपको मौका नहीं मिलेगा। और यदि आप टेस्ट में जाना चाहते हैं, अभी भी प्रश्न सॉल्व करना चाहते हैं, समय बचा है तो गो टू टेस्ट कर दीजिए। तो हमें नहीं करना है, हमें फिनिश करना है, लो मुझे फिनिश कर देता हूँ। Please close your browser tab, तो एग्जिट कर देंगे तो आपका टैब बंद हो जाएगा। ये देखिए फिर वहीं जहाँ से शुरू किया था वहीं पर आ गए। तो बच्चों कैसा लगा टेस्ट आपको? ये जो मैंने अभी आपको करके दिखाया, ये यही लिंक मैं आपको उसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अभी इंसर्ट कर देता हूँ। जब ये वीडियो आप देख लें तो उस टैब आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो सेम यही स्क्रीन जिस तरीके की आप अभी देख पा रहे हैं वही स्क्रीन आपकी खुल जाएगी। फिर शुरुआत यहाँ click here for technical practice test या नॉन टेक्निकल प्रैक्टिस टेस्ट में क्लिक करके आप उसको पूरा करिए और यूज टू हो जाइए और कई बार करके देखिए। इसके अलावा जब आपका फाइनल एग्ज़ाम होने लगेगा, डेट आ जाएगी, तो उसके पहले वो भी एजेंसियां जनरली जो भी कराती हैं तो एक आध बार मौका देती हैं टेस्टिंग के लिए कि आप यूज टू हो जाएं। जो बच्चे नहीं कर पा रहे हैं, जिनके पास कंप्यूटर नहीं, लैपटॉप नहीं, तो बच्चों आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास मोबाइल है, आप यूज टू हैं। यदि मोबाइल में आपको परीक्षा देने का मौका मिलता है तो आप इस तरह से प्रैक्टिस कर लीजिए। आप मोबाइल में दें या कंप्यूटर में कोई परीक्षा दिलवाए, अगर आप अभ्यस्त हो जाएंगे, पूरी जानकारी होगी तो आप अच्छे से परीक्षा दे सकते हैं पूरे मनोवेग से। कोई आपको घबराना नहीं कि हमने तो कंप्यूटर कभी चलाया नहीं, लैपटॉप नहीं चलाया, हम कैसे कर पाएंगे। बिल्कुल परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। बहुत आसान है, ईजी है। कोई दिक्कत आपको आए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं फिर से एक नया वीडियो एक नए डेमो टेस्ट के साथ आपके लिए फिर से अपलोड कर दूंगा। तो ये आपको मेरा वीडियो कैसा लगा इसके बारे में ज़रूर बताइएगा। तो प्रत्येक पॉलीटेक्निक के छात्र को इसको करके देखना है, क्योंकि उनकी जो परीक्षाएं हैं इस बार की सेमेस्टर परीक्षाएं, वो आपकी सुनने में यही आ रहा है न्यूज़ में, और जो भी चर्चा है कि वो ऑनलाइन होना है, आपको ये चीज़ पता भी है, तो आपके लिए ये कंपलसरी है, मस्ट है, ये आपको करना ही करना है। तो आप लोग इसके यूज टू हो जाइए, इसको कई बार करके देखिए, बिल्कुल अच्छे से कई बार प्रश्नों को सॉल्व करना, अंदर जाना, फिनिश करना, बुक मार्क करना, क्वेश्चन को सॉल्व किया नहीं किया, समरी देखना, टाइम देखना, सब चीज़ अच्छे से बढ़िया से आप इसको सीख लीजिए। तो इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं फिर से आपसे मिलता हूँ। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना काफ़ी है। Thank you very much.